श्रीराम कथा मंचन समीती लाश्पनगर मुरदबाद के तत्वाउधान में राम लीला मैदान के भवे रंग मंच पर मर्यादा पुरुशुत्तम भगवान श्रीराम के आदर्श वजीवन लीलाओं का मंचन भारत के विख्यार निर्देशक डॉक्टर पंकई दर्पन एवं सहे निदेशक विख्सित पंडित कार्ति के संसा मुरदबाद के कलाकारों द्वारा आज मंच पर धनुष यग सीता सोयंबर एवं लक्षमन परशुराम संबाद का मंचन किया गया जनकपुरी में राजा जनक का दर्बार सजा है और वहां देश देश के राजा महराजाओं का आगमन हो रहा है सीता सोयंबर की तैयारी धुमधाम से चल लही है सारे नगर को सजाया जा रहा है दर्बार सजा हुआ है राशकुमारी सीता धनुष लेकर आती हैं और सभा के बीच रखकर पूजन कर चली जाती हैं फिर राजा जनक प्रतिग्या दोहराते हैं जो इस धनुष को तोड़ेगा उसके गले में ही राशकुमारी वर्माला डालेंगी तभी दरबार में पताल नरेश बाणा सुर का आगमन होता है और राजा जनक उठकर उसे गले से लगाते हैं और कहते हैं आओ मित्र आओ और राजा जनक द्वारा उसे सभा का अध्यक्ष घोशित करते हैं और दरबार में उचित इस्थान देते हैं उसके बाद लंकापती रावड का आगमन होता है और वो दरबार में उपसित राजाओं को मारने पीटने लगता है भगाने लग तो हुआ कि सीता को एक दिन लंका आवेशे दिखाऊंगा, सोयंबर से चला जाता है, फिर बाना सुर्भी पताल लोक चला जाता है, फिर बारी-बारी से सभी राजा राशकुमार धनुश पर अपना जोर आजमाते हैं और लज्जित होकर बैठ जाते हैं, तब राजा जनक कह कैते हैं कि पृठिवी पर इस योग्ये कोई नहीं है, क्या झो धनुशको तोड़कर मेरी बेटी का बरन कर सके, विश्वामित्र राम को आज्या देते हैं, और राम उठकर धनुश को तोड़ देते हैं, धनुश तोड़ते ही, पृठिवी का जाती από है, और कहलार पर तप और वो उपस्तित राजा राशकुमार को अपनी मिरग छाला से मारते हैं और पूछते हैं ये धनुष किसने तोड़ा तभी लक्षमन उठकर आते हैं और कहते हैं ये पुराना धनुष तूट गया तो आप इतने क्यों बिगड लही हैं इस धनुष से आपका पुराना लगा लगता है और फिर लक्षमन परशुराम समवाद होता है वैवस्ता आज की लीलकी वैवस्ता में महेचंद्र अगरवाल मुकुल बंसल शियामकृष्ण रस्तोगी राजेंद्र अगरवाल शीव शरन अगरवाल मनोज वयास अतुल अगरवाल विवेग शर्मा विपिन पूता धनुष प्रसन्ति सीता सीता राम के बिदार रोते राम से मिलते हो गई दोते आवाजे धोल शंग शेहनाई